सियासी गहमा गहमी अपने उरूज पर पहुंच चुकी है। देखा जाए तो जो ऑपोजिशन है और हुकूमत है मिलकर राब्ते किए जा रहे हैं, एक दूसरे से जोड़ तोड़ की जा रही है और देखना देख कोशिशें की जा रही है कि अब चेयरमैन सेनेट या डेप्यूटी चेयरमैन सेनेट पर क्या हो सकता है। इसी में एक बुखलाहट का एक नतीजा हमारे सामने कल आया रऊफ साहब, जब आ, हमने देखा कि नामजद कर दिया गया अब्दुल गफूर हैदरी को हुकूमत की जानिब से और बाद में उन्होंने इस बात की तरदीद भी की। आ, आपको शामिल गुफ्तगू करते हैं sir, very good morning to you, कैसे हैं आप?
Thank you very much, a very good morning to you as well.
क्या कहेंगे, किस सूरत हाल से दो चार है हुकूमत के नाम दे दिया ऑपोजिशन
सबसे पहले तो यही बात होनी चाहिए ना कि ये क्या पड़ी क्या थी कि वो डेप्यूटी चेयरमैन का जब पता भी है पीडीएम के वो मतलब
ऑपोजिशन से है वो।
I'll tell you I'll tell you one thing. इस सेनेट के इलेक्शन ने एक चीज़ दिखा दी है, मतलब मुझे अफसोस के साथ होता है कि जितना दुनिया हम पे तनकीद करती है और आम आवाम का सियासतदानों से भरोसा उठ गया, इस सेनेट के इलेक्शन ने बहुत क्लियरली बता दिया है कि हम बहुत ईजिली हम बिकाऊ माल हैं और ये थप्पड़ है सियासतदानों के मुंह के ऊपर, चाहे जिस दौर में भी किया जाए, जिस हालत में भी किया जाए।
हम्म हम्म हम्म
इसीलिए शो ऑफ हैंड्स था, अपोजिशन ने ये बना दिया कि यार हुकूमत डरती है। डर हुकूमत को इस बात का है कि पैसे का जोर जो है वो जो ये लोग कहते हैं और बातें करते थे PMLN and People's Party and JUIF, इनके नज़दीक नोट को इज्जत दो वाली जो इनका फिलोसफी है for the last so many decades, हम वही तोड़ने के लिए आए थे।
हम्म अच्छा।
और प्रॉब्लम ये है कि इस मुल्क को जितनी दुश्वारियां हैं और आप स्टेटिस्टिक्स निकाल के देख लें, उन दुश्वारियों से निकालना आसान नहीं है।
हम्म
हम ये समझते थे कि हम आएंगे, बैठेंगे और हमने बोलना ये कर दो और वो हो जाना है। वो डिफ़िकल्टीज जो day to day running of the government में थी, जो लैक ऑफ फाइनेंसिंग थी, जो भी इश्यूज हमें थे गवर्नमेंट में आके, तो वो डील हो रहे हैं खुदा के फजलो करम से।
हम्म हम्म
यो करंट अकाउंट डेफिसिट जीरो हो गया, सरप्लस में चला गया।
हम्म
ये बहुत बड़ा कारनामा है। दुनिया की इकोनॉमीज कहाँ से कहाँ पे श्रिंक हो गई और हम कहाँ से कहाँ पे चले गए।
हम्म
this is, ये अल्लाह पाक का फजल ज़रूर है, लेकिन इंसानों की भी मेहनत है। अल्लाह ऐसे नहीं मदद करता जब तक आप मेहनत ना करें।
हम्म
यहाँ पे इन लोगों ने जो अभी काम किया है और जिस तरीके से दिखाया है कि 25, 30, 40 करोड़ रुपया फी कस देकर उसकी इज्जत की बोली लगाई जाएगी, इन लोगों ने अपनी इज्जतें बेची हैं जिस जिसने ये किया और चाहे कोई पार्टी करे।
हम्म हम्म
That's why हम कहते हैं कि ट्रांसपेरेंसी जितनी आएगी, हाथ उठाएंगे, क्लियरली पता लगना चाहिए। अभी इनको जो मुसीबत पड़ी हुई है वो डिप्टी चेयरमैन के इलेक्शन के ऊपर पड़ी हुई है, तो उसके अंदर then it's fair game, आप जाके उनकी लॉयल्टीज जो उनने खरीदी थी आज गवर्नमेंट खरीद ले।
बिल्कुल।
हम इसी बात के तो अगेंस्ट है, मैं गवर्नमेंट में बैठ के कह रहा हूं, हम इस चीज़ के मुखालिफ हैं। शो ऑफ हैंड्स हो, सियासतदानों के ऊपर अवाम का एतबार आना ज़रूरी है। जब हम पे एतबार नहीं आता और हम इस किस्म की करप्ट हरकतें करते हैं तो उसमें फिर कल कोई आके बोले कि क्योंकि इंटरनल हालात ऐसे थे और करप्शन का ये लेवल था, लिहाजा हम लोग इस एक जमहूरी हुकूमत को फारिग कर रहे हैं, आप खुद स्पेस देते हैं।
सर आपके ख़यालात बहुत अच्छे हैं, लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं वीडियोस मंज़र आम पर आ रही हैं और फिर रिजेक्शन भी आ गई है कि उन्होंने कहा कि हम जो वीडियोस मंज़र आम पर आई हैं ये आ, जो है वो ठीक मामला नहीं था, इसे रीचेक किया जाए या दोबारा से इस पर गौर किया जाए। लेकिन हाई कोर्ट ने कह दिया हमारा मामला नहीं है, इसे पार्लियामेंट में लेकर जाया जाए, वहाँ पर डील किया जाए। तो फिर ये चीज़ें ठीक कब होंगी, ये करप्ट अनासर ठीक कब होंगे?
देखिए, I I I am so sorry, I don't know, I I apologize to my I apologize to my जजेस and my Supreme Court and my High Court, but they need to show more courage.
हम्म
इनको जुर्रत दिखानी पड़ेगी। जब सू मोटो लेते हैं अपने इश्यूज के ऊपर, तो इन इश्यूज के ऊपर सू मोटो क्यों नहीं लेते?
हम्म
उनको लेना चाहिए। बताएं कि देखें वो एक स्टेट का पिलर है जुडिशरी जो है ना, तो आप ये जुडिशरी की हालत देख लें, मुझे कहने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है और इसके ऊपर जजेस हजरात शायद मुझसे नाराज़ भी हों इस बात के ऊपर, लेकिन खुदा का वास्ता है सुप्रीम कोर्ट से ज़्यादा सुप्रीम ये मुल्क है।
हम्म
इस स्टेट की जो वकार है उसको आप मजरूह होने दे रहे हैं। वाई आप अपनी मर्जी के सू मोटो लेते हैं? मतलब ये हमारी डिस्क्रिशन के ऊपर रह गया कि इस मुल्क के मफाद में क्या है और क्या नहीं है। आप खुदा का वास्ता है, I I appeal to this. अभी देखिए मिसाल, I give you a very small example कि कोर्ट्स ने मना किए हुए कि आप नई गाड़ियां नहीं ले सकते। भाई आप पाबंदी लगाएं मिनिस्टर्स के ऊपर, आप सेक्रेटरीज के ऊपर पाबंदी लगाएं, लेकिन जो आपका फील्ड स्टाफ है जिसको तीन तीन सौ किलोमीटर जाना पड़ता है, उनकी आप गाड़ियां देखें उन्नीस सौ अठहत्तर की, उन्नीस सौ चौरासी की नाम में लैंड क्रूजर है और वो ढांचे चल रहे हैं जो उनकी जिंदगियों को खतरे में डाल सकते हैं। लेकिन हमारे जजेस के पास, हमारे मिनिस्टर्स के पास, क्योंकि नई गाड़ियां हैं, कुछ बेहतर गाड़ियां हैं, तो परवाह किसी को नहीं है। वो जाके एक सुप्रीम कोर्ट का जज जाके बैठे उस फील्ड ऑफिसर के साथ, एक मिनिस्टर जाके बैठे फील्ड ऑफिसर।
हम्म
मैं इसलिए बातें कह रहा हूं कि मैंने देखा हुआ है और रोना इस बात का आता है कि वही मेरी भाई मेरी बहन जब गाड़ी में जाते हैं, दे रिस्किंग their lives, अपनी जिंदगियों को मुश्किल में खतरे में डाल के वो स्टेट का काम करते हैं। लेकिन स्टेट गाफिल बैठी हुई है, चाहे वो जुडिशरी है चाहे कोई भी है। हम जब रिक्वेस्ट करते हैं नहीं ले सकते हो, वो क्यों नहीं ले सकते हैं? आप ले सकते हैं, अपने लिए आप सब कुछ कर सकते हैं, तो आप बाकियों को क्यों नहीं अलाउ करते हैं? आप बोलें कि फील्ड स्टाफ के लिए अलाउड है, उससे आगे नहीं है, तो हमें कोई इतराज नहीं।
अच्छा ये फरमाइए, आपने अभी गुफ्तगू में कहा कि सारा मसला जो है वो डेप्टी चेयरमैन शिप का है, सेनेट की झगड़ा वहाँ पे पड़ा हुआ है, तो इसका मतलब ये है कि यहाँ तक आपने एक्सेप्ट कर लिया कि अगर ओपन
हम्म
मेरिट पे जिस तरह चल रही है सूरत हाल या जिस तरह से हो रहा है तो सेनेट का चेयरमैन यूसुफ रज़ा गिलानी आ रहा है।
देखें, आई डू नॉट माइंड क्या नाम आता है। मैं कहता हूं आपकी वोटिंग को ट्रांसपेरेंट होना इसलिए ज़रूरी है, चाहे कोई भी बन जाए, सियासतदानों के ऊपर अवाम का एतबार आना ज़रूरी है।
चाहे वो बन जाए, ठीक है ठीक है।
ये जो ट्रस्ट डेफिसिट है ये तबाही की तरफ लेके जा रहा है, क्योंकि उसके अंदर एक ईमानदार भी चोर है और चोर तो सुपर चोर है, और इन लोगों को अपनी इज्जतें जो इस किस्म के धंधे में लगे होते हैं और पैसे का इंतजार करते हैं जब भी सेनेट का, मुझे क्यों नहीं किसी ने आके ऑफर की, या मेरे जैसे और किसी को क्यों नहीं आके ऑफर की?
बुखारी साहब, अगर हम देखें मार्च का महीना बड़ा टफ है पीटीआई की हुकूमत के लिए, खासकर हम देखें डस्का के इलेक्शन
और और इनको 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 जो
ये ये हमारे हरमीत हमारे साथ मौजूद है।
भी आ रहे हैं, 26 मार्च के हवाले से जो है तैयारी भी शुरू हो चुकी है, इस्लामाबाद की तरफ मार्च किया जाएगा। आप ये बताएं कि क्या आप लोग एनआरओ की तरफ, आप पीडीएम की तरफ जा रहे हैं? वो एनआरओ जो आप कभी खान साहब कहते थे कि मैं एनआरओ नहीं दूंगा, और कल जिस तरह परवेज खटक साहब ने ऑफर की है चेयरमैन सेनेट की, डिप्टी चेयरमैन सेनेट की, तो क्या अब आप एनआरओ की तरफ ही जा रहे हैं? दबाव इतना ज्यादा, कुछ ज्यादा तो नहीं हो गया?
नहीं, not at all, I am sorry, मैं I didn't recognise you initially, I am very sorry. नहीं, कोई एनआरओ नहीं दिया जा रहा है। अगर एनआरओ अगर हम देते हैं किसी को तो हम अपने ही मौकफ से पीछे हट रहे हैं, और वो हमने पीछे अपने मौकफ जिद नहीं है, रिमेंबर दैट, हम जिद नहीं कर रहे हैं। हम कह रहे हैं एक मिसाल बनाओ, चोर को चोर डिक्लेयर करो, चोर को चोर दिखलवाओ अवाम के सामने, ताकि ये चीज़ें ख़त्म होनी चाहिए। देखें, सबसे बड़ा इशू ये है कि ईमानदार सियासतदान भी दुनिया की नज़र में करप्ट है, करप्ट तो करप्ट ही, उसको तो शर्म आती नहीं है क्योंकि उसने तो बेगैरती का लिबादा पहन लिए।
हम्म हम्म।
हम ये कह रहे हैं जो अच्छे हैं वो रहें और जो अवाम में अच्छे हैं उनको सामने आना हर पार्टी में ज़रूरी है।
ठीक।
देखें, respect for each other and that will lead to respect for the nation internationally.
हम्म हम्म
आपको इंटरनेशनली भी पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करना है अपने अमल से, बातों से नहीं कि फलां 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 फलां। अभी लोग जो इन लोगों से जाके सवाल करते हैं, जब ये दोनों करप्ट बहन भाई खड़े होते हैं, आ, उनसे जब सवाल करते हैं, इनके पुराने वीडियोस दिखाते हैं, इनको शर्म नहीं आती?
अच्छा, मुझे आप ये बताएं कि आप कह रहे हैं गलत को गलत दिखाना होगा, बताना होगा, लेकिन अब इसके लिए तरीका क्या कार हुकूमत क्या इख्तियार करेगी? क्या पार्लियामेंट में आएगी?
देखें, पार्लियामेंट में आना भी ज़रूरी है, लेकिन इन लोगों के साथ बात करने का सबसे बड़ा इशू ये है कि हमारी बातें पहले मानो।
हम्म।
देखें, इन लोगों ने एफ ए टी एफ के ऊपर अपने लिए एन आर ओ मांगा, झूठ बोलते।
अच्छा।